हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे English में Time कैसे बताते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक क्वेश्चन से। और क्वेश्चन है, कितने बजे हैं, क्या Time हुआ है, इसको English में कहेंगे what is the time, या फिर हम कह सकते हैं व्हाट्स the Time. अब मान लीजिए इसका आंसर आपको देना है दो बजे हैं, तो हम कहेंगे it is two o'clock या फिर it's two o'clock. Okay, अगर आपको आंसर देना है तीन बजे हैं तो क्या कहेंगे it's three O clock. और अगर आपको कहना है दस बजे हैं तो कहेंगे it's ten O clock या फिर it is ten o'clock. Okay, लेकिन अगर आपको ये कहना हो दो बजकर पाँच मिनट हुए हैं, तीन बजकर दस मिनट हो गए हैं, दस बजकर बीस मिनट हुए हैं, या फिर आपको ये बताना हो दो बजने में पाँच मिनट हैं, तीन बजने में दस मिनट हैं, दस बजने में बीस मिनट हैं, तो इनको English में आप कैसे कहेंगे? बच्चों वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप Time को English में बताना अच्छे से सीख जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मान लीजिए आपको कहना है दो बजकर पाँच मिनट हुए हैं, तो आप कहेंगे it is five past two. It's five past two. दो बजकर पाँच मिनट, तो फाइव को आगे लेकर आएंगे, फिर पास्ट और कितने बजकर उसको लास्ट में रखेंगे। I repeat, it's five past two. अब अगर आपको ये कहना हो तीन बजकर दस मिनट हुए हैं, तो आप कहेंगे it's ten past three. It's ten past three. फिर अगर आपको कहना है दस बजकर बीस मिनट हुए हैं, तो आप कहेंगे it is twenty past ten. It's twenty past ten. Okay, अगर हमें बताना हो दो बजकर पाँच मिनट बजकर, तो वहाँ पर पास्ट यूज़ होता है। ओके, फिर अगर आपको ये बताना हो दो बजने में पाँच मिनट हैं, ध्यान से सुनिए, दो बजने में पाँच मिनट हैं, तो आप कहेंगे it is five to two. Okay, it's five to two. फिर अगर आपको कहना हो तीन बजने में दस मिनट हैं, बजने में, इसके लिए टू यूज़ होता है, बजकर इसके लिए पास्ट यूज़ होता है। ओके, अगर आपको कहना हो तीन बजने में दस मिनट हैं, तो आप कहेंगे it is ten to three. It's ten to three. फिर अगर आपको कहना हो दस बजने में बीस मिनट हैं, तो आप कहेंगे it is twenty to ten. It's twenty to ten. आगे देखिए बच्चों, आधा घंटा को English में कहते हैं हाफ, पंद्रह मिनट को कहते हैं क्वार्टर। तो अगर आपको ये कहना हो साढ़े तीन बजे हैं, तो आप कहेंगे it is half past three.
It's half past three. अगर आपको कहना हो सवा तीन बजे हैं तो आप कहेंगे it is quarter past three. It's quarter past three. अगर आपको कहना हो तीन बजने में पंद्रह मिनट हैं, यानी कि पौने तीन बजे हैं, तो आप कहेंगे it is quarter to three. It's quarter to three. ऐसे ही देखिए, अगर आपको कहना हो साढ़े पाँच बजे हैं तो आप कहेंगे it is half past five. It's half past five. अगर आपको कहना हो सवा पाँच बजे हैं तो आप कहेंगे it is quarter past five. It's quarter past five. Okay, अगर आपको कहना हो पाँच बजने में पंद्रह मिनट हैं, यानी कि पौने पाँच बजे हैं, तो आप कहेंगे it is quarter to five. It's quarter to five. Okay, I hope अब आपको टाइम English में बताना आ गया होगा। तो बच्चों जल्दी से देखिए कि आप साढ़े छः, सवा छः, पौने छः इनको English में क्या कहेंगे। इनका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much for watching this video.